हेलो फ्रेंड, इस वीडियो के अंतर्गत हम मध्य प्रदेश patwari bharti परीक्षा से संबंधित बुक लिस्ट देखेंगे। उससे पहले आपको बता देते हैं, पटवारी जो टोटल वैकेंसीज है उसमें अभी पदों में वृद्धि की गई है। अब जो टोटल पद आपके हैं 6755 टोटल वैकेंसीज आपकी हो गई है पटवारी में। कैटेगरी वाइज पद आप यहाँ पर देख सकते हो, और यदि आपको जिले वाइज देखना है तो आपको पूरी PDF download करनी पड़ेगी। आप अपने जब फॉर्म अप्लाई करोगे तब आप वहाँ पर 4 से 5 अपने फेवरेट फेवरेट ज़िले वहाँ पर प्रेफरेंस में डाल सकते हो कि ये ये ज़िले हमें चाहिए। तो आपके यदि मार्क्स अच्छे रहेंगे तो आपके फर्स्ट सेकंड थर्ड ज़िलों में ही आपका नाम आ जाएगा। तो आपको बहुत ही अच्छे तरीके से तैयारी करनी है, क्योंकि यहाँ पर पदों में अब वृद्धि हो गई है और हम बहुत ही अच्छी बुक लिस्ट के बारे में भी यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो अब देखते हैं हम आगे। देखिए, आपको जो सब्जेक्ट हैं टोटल आपके 8 सब्जेक्ट हैं। आठों सब्जेक्ट से संबंधित आपको बहुत ही शानदार यहाँ पर बुक लिस्ट बता रहे हैं। देखिए, आपको दो भागों में यहाँ पर स्टडी करना है। कैसे? पहले तो आपको थ्योरी पढ़ना है, यानी जो वो सब्जेक्ट है उसके एक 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 या दो दो टॉपिक आप जितना भी पढ़ सको उसको पढ़ते ही आना है, और साथ में आप 15-20 मिनट का गैप लेके उसकी प्रैक्टिस करते जाना है कि उसी सब्जेक्ट से और उसी जो टॉपिक से पर्टिकुलर कैसे कैसे क्वेश्चन आए हैं और उनका जो डिफिकल्टी लेवल क्या था, तो वो आपको इस पुणेकर वाली बुक में देखने को मिलेगा, या फिर महावीर की भी बुक आती है तो वो भी आप ले सकते हो। सबसे पहले आपको बता देते हैं, ये वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इसमें वही बुक का चयन किया गया है कि जहां से बिल्कुल क्वेश्चन आते ही हैं और इससे आपकी बहुत ही शानदार तैयारी हो जाएगी। तो हम अब डायरेक्ट यहाँ पर बात करते हैं। देखिए, सबसे पहले मैथ्स की बात करते हैं। तो मैथ्स आप किससे कर सकते हो? जो SD Yadav यानी जो शारदा की बुक आती है उससे आप मैथ्स कर सकते हो। उससे कोई भी एक सामान्य विद्यार्थी है वो मैथ्स लगा सकता है, सीख सकता है। तो ये बहुत ही शानदार यहाँ पर आपके मैथ्स के लिए हो जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि आप प्रैक्टिस किससे करोगे। तो प्रैक्टिस आपको वही करना है जैसा Vyapam पूछता है। जैसे कि Vyapam के सोल्ड पेपर की एक बुक आती है, Vyapam के जितने भी एग्जाम अभी हुए हैं 4 से 5 सालों में, तो पुणेकर में आपको चैप्टर वाइज वहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, तो पुणेकर के आप ले सकते हो। आपको क्या करना है, एक एक टॉपिक इसमें से देखना है, लगाना है, सवाल को समझना है। उसके बाद में आप Vyapam की जो सोल्ड पेपर आती है पुणेकर वाली, तो वो लेकर आप उससे वहाँ पर प्रैक्टिस कर सकते हो कि आपसे कितने क्या सवाल बन रहे हैं। और नेक्स्ट आप ये कर सकते हो कि यदि मान लो कि आपका जो मैथ्स है वो ज़्यादा ही वीक है, तो आप कहीं का भी ऑनलाइन जो कोर्स है वो आप ले सकते हो। चाहे बेसिक मैथ्स से आप शुरू करना चाहते हो तो अभी कोई कभी आप ऑनलाइन कोर्स ले सकते हो, उसमें भी आपके सारे सब्जेक्ट यहाँ पर पढ़ाए गए हैं। तो देखिए, ये हमें क्या करना है, ज़्यादा बुकों से अध्ययन करना है और वीडियो हमें वही देखना है जो चीज़ हमें नहीं आती। जैसे अगर किसी का मैथ्स से वीक है तो वो मैथ्स के लेक्चर बिल्कुल देख सकता है और ये जो Vyapam के सोल्ड पेपर वाली पुणेकर है इससे वो प्रैक्टिस कर सकता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं रीजनिंग की। तो रीजनिंग अधिकतर जितने भी व्यक्ति हैं सभी से यहाँ पर बन जाती है और आसान भी है। तो आप इसे चाहे तो अरिहंत से कर सकते हो या फिर एक परफेक्ट नाम से भी एक बुक आती है तो उससे भी आप कर सकते हो। और आपको क्या करना है, प्रैक्टिस के लिए वही Vyapam का सोल्ड पेपर पुणेकर का लेके आना है। महावीर का भी आता है, अन्य किसी राइटर का भी आता है तो वो ले सकते हो। बाकी हमें यहाँ पर पुणेकर का पता है तो पुणेकर का आप ले सकते हो। इससे क्या है, आपको क्वेश्चन की अलग अलग चैप्टर वाइज यहाँ पर वेराइटी देखने को मिल जाएगी।
जैसे कि आपकी जो श्रृंखला श्रेणी से कैसे आते हैं, दिशा परीक्षण से कैसे क्वेश्चन आते हैं, रक्त संबंध से कैसे क्वेश्चन आते हैं, रक्त संबंध का जब डिफिकल्टी लेवल जब बढ़ता है तो फिर कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अभी 4 से 5 सालों के जब आप क्वेश्चन जब लगा लोगे अलग अलग वेराइटी के, इसी प्रकार से आपको मैथ्स में भी करना है, रीजनिंग में भी करना है, तो आपका क्या है जो सोचने की क्षमता भी बढ़ेगी और आप ये भी जान पाओगे कि हाँ अगर लेवल बढ़ता है तो इस प्रकार के यहाँ पर क्वेश्चन आ सकते हैं। और यकीन मानिए कि आप अगर ये सोल्ड पेपर यदि लगा लेती हो तो आपको क्या करना है, जैसे आपको डायरेक्ट सॉल्यूशन नहीं देखना है, सबसे पहले आपको क्या करना है, पहले आप खुद से करना है, उसके बाद में अगर वो सवाल नहीं आता है या रीजनिंग का सवाल या मैथ्स का, तो आपको फिर उसमें से देख लेना है कि उसका जो एक्सप्लेनेशन है किस प्रकार से दिया है। तो बहुत ही शानदार आपकी तैयारी हो जाएगी। और दोस्तों आपको करना क्या है, जैसे ही आप टॉपिक जो टॉपिक आप पढ़ते जाओ बस लगे हाथ आपको उसके आपको वस्तुनिष्ठ लगा लेना है या फिर ऑब्जेक्टिव लगा लेना है, क्योंकि हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं है। बिल्कुल आप ऐसे टारगेट डिसाइड करके और सुबह से आपको मैथ्स और रीजनिंग ही करना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कंप्यूटर की। कंप्यूटर की सबसे अच्छी जो बुक है वो दोस्तों है परीक्षा मंथन, और इसका अभी जो नया एडिशन आया है वो 2021 का आया है। तो 2021 वाला ही आपको नया एडिशन है, यही न्यू एडिशन है, क्योंकि ये 2 से 3 सालों में अपडेट होती है ये बुक, ठीक है। तो ये आपको ले लेना है। अब हम नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं कि आप जो कंप्यूटर है इसके क्वेश्चन कहाँ से लगाओगे, तो वही आपकी पुणेकर है। और दोस्तों बहुत ही शानदार अभी एक बुक आई है महावीर की, जिसमें MPPSC के भी 4 से 5 या 6-7 सालों के जितने भी क्वेश्चन हैं उसमें सारे ऐड कर दिए गए हैं, और 2008 से शायद उसमें क्वेश्चन ऐड है। तो आप चाहें तो महावीर की भी ले सकते हैं और पुणेकर की भी ले सकते हो। आप वहाँ पर जो बुक शॉप पे जाओगे तो वहाँ आप पता कर सकते हो और जिसमें आपको ठीक लगे वो आप ले सकते हो। नेक्स्ट हम बात करते हैं हिंदी का। तो हिंदी की बहुत ही शानदार बुक आती है हेराल्ड की। बाकी जो हेराल्ड की जो बुक है वो थोड़ी सी यहाँ पर मोटी है। यदि अगर आपने पहले से आपके पास में है या आपने अगर पढ़ी है या फिर उसकी लैंग्वेज आपको अच्छी लगती है तो आप चाहें तो हेराल्ड की भी ले सकते हो, या फिर सामान्य से लूसेंट तो सभी के पास रहती है, तो जो लूसेंट की बुक है उसमें भी बहुत अच्छे से दिया है, क्योंकि आपको क्या है जैसे वहाँ पर भी थोड़ी सी उसमें सारी चीज़ें हैं, मतलब सारी चीज़ें कवर है, तो आप चाहे तो लूसेंट चाहे हेराल्ड की ले सकते हो, जो भी आपको ठीक लगे। दोनों बुक हमने आपको बता दी है। उसमें फिर आप क्या कर सकते हो, जैसे Vyapam का जो सोल्ड पेपर है पुणेकर वाला, तो ये आप प्रैक्टिस के लिए ले सकते हो। कबीर पब्लिकेशन की भी अभी एक आई है, तो अगर वो आपको अच्छी लगती है तो वो भी आप ले सकते हो, क्योंकि हमें क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन लगाना है और जो पुराना जो ट्रेंड था उसको साथ में लेते हुए अभी जो नए प्रकार के जो क्वेश्चन है उनको भी हैंडल करते हुए बढ़ना है आगे। और हिंदी के तो लगभग ऐसा है कि अगर आपने अच्छे से पढ़ लिया है तो आपके 25 में से 25 बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएंगे और आपका यहाँ पर 25-25 का ही यहाँ पर पैटर्न रहेगा पूरे आटो सब्जेक्ट का। नेक्स्ट हम बात करते हैं इंग्लिश का। तो देखिए अगर इंग्लिश आपकी ज़्यादा ही वीक है तो आप क्या कर सकते हो, किसी के वीडियो देख सकते हो, लेक्चर देख सकते हो, पर्टिकुलर आप उस इंग्लिश का कोर्स ले सकते हो, या फिर आपने कंबाइंड कोर्स लिया है तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जो जो आपके वीक सब्जेक्ट हैं उनके वीडियो आपको पहले देखना है।
है ना। और आप चाहें तो जो लाइव क्लास है उसमें अगर मान लो आपने कहीं का भी कोर्स लिया है, परचेस किया है और लाइव क्लास उसमें होती है, तो मेरा मानना यह है कि आप लाइव क्लास ना देखें। लाइव क्लास आप वही देखें जिसमें आपको, जैसे मैथ्स के देख सकते हो, आप मैथ्स की लाइव क्लास देख सकते हो। उसमें भी क्या करना है आपको कि आपका अगर मैथ्स पहले से थोड़ा सा तैयार है तो आप मैथ्स की लाइव क्लास देख सकते हो। साथ में जैसे आपको बताते जाएँ तो आप एक रफ शीट पर वो सवाल सॉल्व करके देख सकते हो। यदि आपका उसका सॉल्यूशन नहीं आता तो फिर आपको सर बता ही देंगे। तो ऐसा आप कर सकते हो। लाइव क्लास में आप ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करें। और क्या कर सकते हो आप, Vyapam का सोल्ड पेपर जो है वो Vyapam के जितने भी 4-5 सालों में कैसे जितने भी एग्जाम कंडक्ट कराता है Vyapam, तो उसका एक पुणेकर का आता है, वो ले सकते हो। सभी में हमने यहाँ पर आपको पुणेकर ही बताया है। नेक्स्ट हम यहाँ पर देखेंगे, देखिए अब आपका ये हो गया। अभी जो हमने आपको ये 5 सब्जेक्ट जो बताए हैं, ये मैथ्स, रीजनिंग, कंप्यूटर और हिंदी और इंग्लिश, तो ये पांचों सब्जेक्ट आपके बहुत ज़्यादा स्कोरिंग हैं। इन पे आपको बहुत ही अच्छे से यहाँ पर मेहनत करना है। और वो क्यों करना है, क्योंकि देखिए ये जो पांचों सब्जेक्ट हैं पूरे एसआई में भी आते हैं, एक साइंस भी आता है, बाकी साइंस का आपको बताएंगे कि क्या रोल है। ये सब्जेक्ट दोस्तों ऐसे हैं, अगर इसमें क्या है, इसमें सभी की पकड़ अच्छी ही रहती है। हिंदी मीडियम वालों को थोड़ा सा इंग्लिश यहाँ पर दिक्कत देती है। बाकी आप यहाँ पर देखोगे कि आपके साथ में जो एसआई की तैयारी करने वाले व्यक्ति हैं और जो पीएससी की तैयारी करने वाले व्यक्ति हैं, तो वो भी यहाँ पर एग्जाम देंगे। तो उनका क्या है, जैसे एसआई वालों का क्या है, ये सारी जो चीज़ें हैं वो पहले से यहाँ पर कवर रहती हैं, उनको केवल यहाँ पर प्रैक्टिस करना रहता है। तो आपको उनके साथ में यहाँ पर कॉम्पीट करना है। इसलिए आपको क्या है, ये जो 5 सब्जेक्ट है इसमें से आपको कोई भी सब्जेक्ट वीक नहीं रखना है, इन पे बहुत ही अच्छे से आपको पकड़ बना के रखना है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करते हैं, देखिए इसीलिए हमने यहाँ पर लिख दिया स्कोरिंग। अब देखिए साइंस का क्या रोल है। साइंस में दोस्तों ऐसा है कि साइंस में आप यहाँ पर कितना ही यहाँ पर पढ़ लो, आपके जितने क्वेश्चन बनने हैं उतने ही यहाँ पर बनेंगे। और साइंस में आप देख ही सकते हो कि Vyapam में क्या लेवल रहता है। साइंस से बहुत ही ज़्यादा मतलब ऐसी उसमें शब्दावली या टर्मिनोलॉजी पूछी जाती है कि वो समझ से बाहर रहती है थोड़ी। अगर आपके 25 प्रश्न यहाँ पर आते हैं साइंस के, तो आप मान के चलो कि आपका यहाँ पर जो 15-15 का एवरेज सभी का रहेगा, चाहे वो कितनी ही अच्छी साइंस जानता हो चाहे कितनी ही बेकार जानता हो, तो 15 एक एवरेज मार्किंग रहेगी इसमें साइंस में, यानी कि 15 अंक की, यानी 15 तो सभी के आ ही जाएंगे। तो इस प्रकार से है। तो साइंस में आप ये कर सकते हो, लूसेंट से देख सकते हो या फिर किसी के वीडियो लेक्चर, या फिर आपको अगर और भी ज़्यादा हार्डली पढ़ना है तो आप चाहे तो दृष्टि की पढ़ सकते हो। और Vyapam का आपको सोल्ड पेपर लगा लेना है। अब बात करते हैं मैनेजमेंट की। तो मैनेजमेंट की बहुत सारी यहाँ पर बुकें आ चुकी हैं। तो देखिए मैनेजमेंट भी जो मैनेजमेंट है उसमें भी आपको एवरेज ही मार्किंग रहेगी, ज़्यादा इसमें कोई भी जैसे 25 में से 25 कोई नहीं ला पाएगा, तो इसका भी 15 से 20 का ही एवरेज रहेगा कि आप जैसे कि इसमें भी थोड़ी जो शब्दावली है वो बहुत ही थोड़ी सी डिफिकल्ट होती है, और आपको यह क्या है इसमें थोड़ा सा जैसे कोई हिंदी मीडियम का है तो उसको थोड़ा सा वो शब्द को इंग्लिश में भी थोड़ा सा यहाँ पर समझना होगा। तो हम बुक की वो खासियत बता देते हैं कि अगर आपको कोई सी भी बुक लेना है या फिर कोई भी अच्छी बुक आती है तो उस पर हमें यहाँ पर एक वीडियो आपके लिए बना देंगे। देखिए जिसमें क्या है, थोड़ा सा यहाँ पर डायग्राम, फ्लो चार्ट वगैरह कुछ हो जिससे हमें मतलब कि समझ में आए चीज़ें। तो इस प्रकार की आप बुक देख सकते हो, उसमें क्या क्या खासियत देखनी ये बता रहे हैं। या तो उसमें फ्लो चार्ट या डायग्राम कुछ हो तो जिससे क्या हमें समझ में आए चीज़ें, ऐसा नहीं हो कि डायरेक्ट गूगल से कॉपी पेस्ट करा हो और डायरेक्ट थ्योरी थ्योरी हो, तो उसमें क्या है ठीक से हमें चीज़ें याद नहीं रहती है। फिर हमें यहाँ पर नोट्स बनाने पड़ेंगे, इतना हमारे पास टाइम है नहीं कि हम नोट्स बनाएं। नोट्स आपको क्या करना है, जैसे मैनेजमेंट का आप बनाओगे तो आपको वन लाइनर वन लाइनर में आपको चीज़ें लिखते जाना है। यदि आप किसी का वीडियो भी देख रहे हो वहाँ पे कुछ चीज़ें समझ में आती है तो उनका पूरी चीज़ें नोट नहीं करना है। जो आपको चीज़ें समझ में नहीं आ रही है, जो चीज़ें भूल रहे हो, जो चीज़ें याद रखना है, उसको आपको वन लाइनर में लिख के रख लेना है। दोनों भाषाओं में होना चाहिए। जैसे कि वैसे जो पूरी बुक रहेगी वो तो हिंदी में ही रहेगी, पर जो कुछ जो पर्टिकुलर जो टर्मिनोलॉजी रहती है, शब्दावली रहती है, उसको कुछ वहाँ पे उसका इंग्लिश मीनिंग भी रहना चाहिए। जैसे कि हिंदी में अगर वो कुछ समझ में नहीं आती है तो उसका साइड में इंग्लिश भी दिया रहना चाहिए, तो इंग्लिश से हम पकड़ सकते हैं चीज़ों को। यहाँ पर पूरा शब्दावली का खेल है मैनेजमेंट में। यदि आप जैसे कि शब्दावली समझ गए ना तो आप यहाँ पर इसके जो क्वेश्चन है बहुत ही आसानी से बना लोगे और आपके 20 से ऊपर ही यहाँ पर मार्किंग होगी। बिल्कुल इसे भी नहीं छोड़ना है, अच्छे से यहाँ पर पढ़ना है। उसके बाद में ओल्ड क्वेश्चन भी उसमें कवर हो, यानी बुक में तीन खासियत तो होना चाहिए। एक तो बाइलिंगुअल होना चाहिए, यानी कि कुछ कुछ जो शब्दावली है उनका इंग्लिश मीनिंग होना चाहिए, डायग्राम या फ्लो चार्ट होना चाहिए, ज़्यादा नहीं पर कम तो होना ही चाहिए जितने भी वहाँ पर दे सके वो। और उसके बाद में यहाँ पर जो ओल्ड क्वेश्चन है पूरे कवर होना चाहिए, ऐसा नहीं कि बस 2-3 सालों के कवर करे हैं वो बाकी वहाँ पे गायब है। तो हमें पुराने जो प्रश्न है उससे थोड़ा सा समझने में आसानी होती है। तो ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर जो जनरल नॉलेज है, जो जीके है, उसमें यहाँ पर थोड़ा सा आपको यहाँ पर वैरायटी देखने को मिलेगी कि इसमें तीन प्रकार के जीके हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर एक तो सभी आएगा, हिस्ट्री, पॉलिटी, जियोग्राफी, इस प्रकार की चीज़ें इसमें सभी आएगी। तो आप क्या कर सकते हो, लूसेंट से पढ़ सकते हो, या मनोहर पांडे की एक किताब आती है अरिहंत की, वो भी, उससे भी आपका कवर यहाँ पर हो जाएगा। बहुत ही पतली सी आती है, 30 या 35 या 40 रुपये की आती है। या फिर आपके पास में लूसेंट है तो लूसेंट से आप कवर कर सकते हो और लूसेंट के ही आप ऑब्जेक्टिव लगा सकते हो। नेक्स्ट हम देखते हैं एमपी का। तो एमपी के आप पुणेकर, देखिए अब आपको मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान कौन सी लेना है, वन लाइनर फैक्ट वाली लेना है, ना कि आपको थ्योरी वाली लेना है, ज़्यादा थ्योरी वाली नहीं लेना है। जिसमें वन लाइनर फैक्ट रहते हैं वो आपको लेके आना है। तो पुणेकर और महावीर के दोनों की आती है वन लाइनर वाली। और इसका आप जो प्रश्न बैंक है, प्रश्न बैंक भी आपको महावीर या पुणेकर का ही लगा लेना है। जैसे आप पुणेकर की अगर बुक लेके आते हो तो आपको ऑब्जेक्टिव भी पुणेकर के ही लगा लेना है, क्योंकि आपको वही बुक की लैंग्वेज समझ में आएगी तो उसी के आप ऑब्जेक्टिव लगाओगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा यहाँ पर रहेगा। करंट अफेयर के लिए कुछ नहीं करना, आपको रेलवे स्पीडी लेके आ जाना है और रेलवे स्पीडी के पीछे कम से कम 800 से 1000 क्वेश्चन रहते हैं ऑब्जेक्टिव टाइप, उनको आपको लगा लेना है, इतने से आपका यहाँ पर कवर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो बुक लिस्ट आपको यहाँ पर समझ में आई है। मैनेजमेंट की अगर अच्छी बुकें आती हैं तो वो आपको बता देते हैं। साइंस के लिए ज़्यादा आपको नहीं भटकना है, क्योंकि जितना बनेगा उतना ही बनेगा। तो आपको सिंपल से क्या करना है, या तो आप किसी वीडियो से कवर कर सकते हो या फिर लूसेंट से आप अच्छे से कवर कर सकते हो।
और आपको ज़्यादा से ज़्यादा MCQ लगाना है, वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करना है, ज़्यादा से ज़्यादा तथ्य को आपको रटना है, ये चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। और प्रैक्टिस के लिए आपको मैथ्स, रीजनिंग और इंग्लिश, ये 3 से 4 चीज़ें ऐसी हैं जिनको आपको डेली ही लेके चलना है। बाकी में सबको आपको बिल्कुल पढ़ना है, ऑब्जेक्टिव लगाते जाना है, पढ़ना है, ऑब्जेक्टिव लगाते जाना है। इनके कोई भी नोट्स नहीं बनाना है, किसी भी चीज़ के नोट्स नहीं बनाना है। कुछ भी जो चीज़ आपको ऐड ऑन करना रहे तो पर्टिकुलर आप वही विषय की जो बुक है उसमें ही ऐड ऑन कर लें। कुछ भी वहाँ पेज चिपका के कर सकते हो या फिर पीछे कुछ खाली पेज रहते हैं उसमें ही आपको लिख लेना। अलग से आप नोट्स ना बनाएं, यदि आप के पहले से बने हैं तो अच्छी बात है। अब हम यहाँ पर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर सिलेबस के बारे में बता देते हैं कि देखिए जैसे कि 8 टोटल आपके सब्जेक्ट हैं और 25-25 अंक के सभी आपके क्वेश्चन बिल्कुल आएंगे आपको वहाँ पर ऐसे ही सेक्शन वाइज आपको देखने को मिलेंगे 25-25 25 अंक के सभी। और सेफ जोन सभी कैटेगरी के लिए 150 प्लस आपको स्कोर करना है, तभी आप सेफ हो, क्योंकि इससे कम इसका कट ऑफ नहीं जाएगा। सभी कैटेगरी में आपको बता दिया है, आप जैसे कि अलग अलग कैटेगरी वाइज तो कुछ भी हो सकता है कट ऑफ, पर आप सभी एक एवरेज जो कट ऑफ है वो मान के चले 150 प्लस। और थोड़ा सा आपको यहाँ पर सिलेबस को दो भागों में हमने डिवाइड किया है, जिसमें आपको जो स्ट्रॉन्ग और थोड़े जो एवरेज है, यानी कि ये लोगों के अगर स्ट्रॉन्ग हो गए तो फिर ये मान के चलो 150 वो बंदा क्रॉस कर लेगा। जैसे मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गया, कंप्यूटर हो गया, हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया। ये सब्जेक्ट आपको बहुत ही अच्छे से यहाँ पर तैयार करना है, क्योंकि इन सब्जेक्ट में अगर जिसने भी अच्छे से पकड़ बना ली तो उसका यहाँ पर 150 स्कोर होना तय है। और जो साइंस है इसमें सभी की एवरेज मार्किंग होगी, चाहे कोई कितना ही पढ़ ले। उसके बाद में जो मैनेजमेंट वाला जो पोर्शन है इसमें भी सभी की एवरेज ही मार्किंग होगी, चाहे वो कितना ही पढ़ ले, कितना ही अच्छे से समझ ले, क्योंकि इसमें जो डिफिकल्टी लेवल है वो ज़्यादा है साइंस और मैनेजमेंट में। उसके बाद में जीके में भी अलग अलग वैरायटी है, क्योंकि वो कभी कभी तो ऐसा पूछ लेते हैं कि जो बैतूल बाजार लगा है तो वो कौन से सन से लगना स्टार्ट हुआ, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो जो क्वेश्चन है तो आपको क्या करना है, पुराने जो क्वेश्चन पेपर है उसको भी थोड़ा सा यहाँ पर सोल्व करना है। आपको पता चलेगा कि जीके में भी इतना आसान नहीं आता है चीज़ें, मतलब फैक्चुअल चीज़ें तो आती है। मध्य प्रदेश से भी कुछ इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिनका हमें पता नहीं रहता है। जैसे कि आप देखोगे कि जो अलग अलग जो ज़िले हैं, ज़िले के अंदर जो तहसील हैं, तो तहसील में पर्टिकुलर कौन सा मंदिर है, कौन सी एक छोटी सी नदी है, है ना, कौन सा एक विशेष स्थल है, तो उसके बारे में भी यहाँ पर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और साथ में आपको मध्य प्रदेश के करंट अफेयर के लिए रोजगार निर्माण पेपर आपको पूरा 52 सप्ताह का तैयार करके रखना है। तो दोस्तों आपको बुक लिस्ट बताने में हम यहाँ पर सफल हुए होंगे, आपको चीज़ें यहाँ पर समझ में आई होगी। आप चाहें तो आपके जो भी फ्रेंड है उसको ये वीडियो आप शेयर कर सकते हो। और बाकी आप किस जो है किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हो वो भी आप बता सकते हो। और ये बुक लिस्ट आपको कैसी लगी है, इसके अलावा भी यदि और कोई सी अच्छी बुक आपको लगती है मैनेजमेंट के लिए तो आप बता सकते हो, किसी ने अगर परचेस अभी की हो तो। और इंग्लिश के लिए अभी हमें बुक पता नहीं है, आप चाहें तो कोई भी अगर ज़्यादा ही आपकी वीक है तो किसी भी वीडियो से आप यहाँ पर कवर कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अन्य अभी जो वीडियो हम लेके आएंगे अभी इस पर लेके आएंगे कि आप किस प्रकार से मैनेज कर सकते हो टाइम को।